Problem on equally likely outcomes. Equally likely outcomes वो आउटकम्स होती हैं जिनके आने की प्रोबेबिलिटी सेम हो। तो आज हम Equally Likely Outcome से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे। पहला प्रॉब्लम है there are balls numbered one through five in a box. एक बॉक्स के अंदर फाइव बॉल्स हैं और हर बॉल्स पर नंबर लिखा हुआ है वन से फाइव तक। Two balls are selected at random in succession without replacement and the number on each ball is noted. तो हमने रैंडमली दो बॉल्स को सिलेक्ट करना है विदाउट रिप्लेसमेंट। का मतलब ये है कि पहले हम एक बॉल को सिलेक्ट करेंगे तो उसको वापस बॉक्स में नहीं डालना। एक बॉल सिलेक्ट की, उसके बाद हम एक और बॉल सिलेक्ट करेंगे और इन दोनों का कलर नोट करेंगे। पार्ट ए है how many outcomes does this experiment have. तो इस एक्सपेरिमेंट की टोटल कितनी आउटकम्स हैं। पार्ट बी है what probability should be assign to each. तो हमने ये देखना है कि हर आउटकम को कितनी प्रोबेबिलिटी असाइन होगी। पार्ट सी है what probability should be assign to the event that at least one ball has an odd number. तो पार्ट सी में हमने प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट करनी है एक इवेंट की, और इवेंट ये है कि एटलीस्ट एक बॉल, एक, एक कम से कम एक बॉल ऐसी हो जिस पे ऑड नंबर हो। तो एटलीस्ट का मतलब ये है कि हम एक से ज़्यादा बॉल्स भी ऐसी रख सकते हैं जिनके ऊपर ऑड नंबर आ रहा है। तो इस एक्सपेरिमेंट में हमारे पास एक बॉक्स है जिसके अंदर फाइव बॉल्स हैं और उनके ऊपर नंबरिंग है वन से फाइव तक। इसमें से हम कोई सी टू बॉल्स सेलेक्ट करेंगे। तो पार्ट ए है कि इस एक्सपेरिमेंट की टोटल आउटकम्स कितनी होंगी। तो फॉर एग्जांपल अगर हम इसमें से बॉल वन को सिलेक्ट करते हैं तो इसके साथ बॉल टू भी आ सकती है, इसी तरह वन के साथ बॉल थ्री भी आ सकती है, वन के साथ बॉल फोर और वन के साथ बॉल फाइव। हम विदाउट रिप्लेसमेंट कर रहे हैं, यानी वन को हम दोबारा बॉक्स में नहीं डाल रहे। तो वन के साथ ये चार बॉल्स आ सकती हैं। इसी तरह अगर हम टू को सिलेक्ट करते हैं तो टू के साथ भी चार बॉल्स आएंगी, थ्री के साथ भी चार आएंगी और इसी तरह बाकी सब के साथ। टोटल ये फाइव बॉल्स हैं और हर बॉल के साथ चार बॉल्स में से कोई भी बॉल आ सकती है। इसका मतलब है टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितना होगा, फाइव बॉल्स के साथ चार मजीद बॉल्स के चांसेस हैं। तो इसका मतलब है कि टोटल जो आउटकम्स होंगी वो कितनी होंगी, फाइव मल्टीप्लाई बाय फोर यानी ट्वेंटी। तो इस एक्सपेरिमेंट में जो टोटल आउटकम्स होंगी वो कितनी होंगी, ट्वेंटी। पार्ट बी है what probability should be assign to each. अब जैसा कि हम बॉक्स में से कोई भी बॉल उठा सकते हैं, यानी इन तमाम बॉल्स के आने का चांस बराबर है, यानी ये जो आउटकम्स हैं ये क्या हैं, इक्वली लाइकली हैं। तो जब भी इक्वली लाइकली हमारे पास इवेंट्स होते हैं तो हम तमाम आउटकम्स को प्रोबेबिलिटीज़ सेम असाइन करते हैं। इसका मतलब है कि अगर हमारे पास ट्वेंटी आउटकम्स हैं तो हर आउटकम की जो प्रोबेबिलिटी हो जाएगी वो वन बाय ट्वेंटी होगी।
क्योंकि Equally Likely Outcomes के केस में अगर हमारे पास n given है, n यहाँ पर 20 है, तो हर आउटकम की जो प्रोबेबिलिटी होगी वो होगी 1 बाय एन। तो इसका मतलब है कि यहाँ पर प्रोबेबिलिटी होगी 1 बाय ट्वेंटी। तो क्वेश्चन था what probability should be assign to each, तो इसका आंसर है 1 बाय ट्वेंटी। हर आउटकम की प्रोबेबिलिटी होगी 1 बाय ट्वेंटी। पार्ट सी देखते हैं, what probability should be assign to the event that at least one ball has an odd number. तो अगर हम इस एक्सपेरिमेंट में देखें तो हमारे पास कितने ऑड नंबर्स हैं, 1 3 5। तो इसमें हमारे पास ऑड नंबर्स हैं 3, यानी यहाँ पर हम लिखते हैं ऑड नंबर्स। तो ऑड नंबर्स का जो सेट बन रहा है वो है 1, 3 और 5, और जो इवन नंबर्स हैं वो कितने हैं, 2, 2 और 4। ऑड नंबर्स को हम ओ से डिनोट कर देते हैं। अब हमने ये देखना है कि हमने प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट करनी है कि एटलीस्ट एक बॉल ऑड हो, यानी एक से ज़्यादा भी ऑड हो सकती हैं लेकिन एटलीस्ट एक बॉल ऑड हो। तो अगर हम पहले ये देखें कि अगर हम एक बॉल ऑड ले रहे हैं और उसके साथ दूसरी भी ऑड ले रहे हैं, तो इसका मतलब है कि 1 के साथ 3 और 5 आ सकता है, इसी तरह 3 के साथ 1 और 5 और 5 के साथ 1 और 3 आ सकता है, यानी इन तीनों बॉल्स के साथ मज़ीद दो बॉल्स में से कोई भी बॉल आ सकती है। तो अगर दोनों ऑड हों तो इस केस में हमारे पास 6 आउटकम्स बनती हैं। अब अगर हम एक ऑड लें और दूसरा इवन लें तो उस केस में अगर हम 1 लें तो उसके साथ 2 और 4 में से कोई आएगा, 3 लें तो उसके साथ भी 2 और 4 में से, और इसी तरह 5 लें तो उसके साथ भी 2 और 4 में से कोई एक बॉल आएगी। इसका मतलब है कि ये 3 बॉल्स हैं और इनके साथ मज़ीद 2 बॉल्स के आने के चांसेस हैं। तो यहाँ से भी हमारे पास जो आउटकम्स बनती हैं वो 6 बनती हैं। अब अगर हम एक इवन लें और उसके साथ एक ऑड लें तो उस केस में 2 इवन हैं और हर इवन के साथ 3 ऑड्स आ सकते हैं, तो इस केस में हमारे पास 6 आउटकम्स बनती हैं। तो टोटल जो हमारे पास आउटकम्स बन रही हैं इस इवेंट की टोटल हैं 6 plus 6 plus 6 equals to 18। तो ये जो इवेंट है जिसमें हमने एटलीस्ट एक और बॉल ड्रॉ करनी है उसमें हमारे पास उसकी प्रोबेबिलिटी बनती है 18 डिवाइडेड बाय 20, या इसे हम लिख सकते हैं 9 डिवाइडेड बाय 10। तो पार्ट सी था what probability should be assign to the event that at least one ball has an odd number, तो इसकी प्रोबेबिलिटी है 9 आउट ऑफ 10। तो इस तरह हम Equally Likely Outcome से रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। एक और प्रॉब्लम देखते हैं। A product code consist of one number selected from 1 2 3 5 followed by 2 letters.
not necessarily distinct selected from the set Q T Z. यानी हमने एक प्रोडक्ट कोड बनाना है जो कि इस तरह से होगा कि हमने पहले उसमें कोई भी एक नंबर लिखना है वन टू थ्री या फाइव में से, उसके बाद दो लेटर्स लिखने हैं क्यू टी जी में से। For example three Q T is such a code, यानी इसमें पहले हमने एक नंबर रखा, उसके बाद हमने क्यू टी और जेड में से कोई भी दो लेटर्स रखे। An experiment consist of selecting a code at random. तो अब एक एक्सपेरिमेंट है जिसमें हमने कोई भी कोड रैंडमली सेलेक्ट करना है। पार्ट ए है how many codes are possible, तो हमने बताना है कि कितने टोटल कोड्स बन सकते हैं इस तरह से। पार्ट बी है what probability should be assign to each code, her code आने की कितनी प्रोबेबिलिटी होगी। पार्ट सी है find the probability of the event that the code contains the number three. तो अब हमने उन कोड्स की प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट करनी है जिनके स्टार्ट में नंबर थ्री आता हो, तो इसका जो इवेंट बनेगा उसकी प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट करनी है। तो इस एक्सपेरिमेंट में हमने एक कोड बनाना है जिसमें हमने एक नंबर के साथ दो लेटर्स यूज़ करने हैं और नंबर्स हमें दिए गए हैं टोटल फोर और लेटर्स हमारे पास हैं तीन। तो अगर हम यहाँ पर पार्ट ए को देखें तो हमने देखना है कि टोटल कितने कोड्स हमारे पास आ सकते हैं। तो अगर हम पहले नंबर्स में से देखें तो हमारे पास चार पॉसिबिलिटीज़ हैं नंबर्स की और उसके बाद हमने दो लेटर्स देखने हैं और दोनों लेटर्स में हम क्यू टी जी में से कोई भी एक लेटर ले सकते हैं। इसका मतलब है कि सेकंड जो इस कोड का पार्ट है, जो एक लेटर है, उसमें हम थ्री में से कोई भी नंबर रख सक कोई भी लेटर रख सकते हैं। इसी तरह नेक्स्ट पार्ट में भी हम थ्री में से कोई भी लेटर रख सकते हैं। तो यहाँ से हमें टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स मिल जाएगा जो कि है थर्टी सिक्स। पार्ट बी देखते हैं, what probability should be assign to each code. तो हम इस कोड में से, इन कोड्स में से कोई भी एक कोड पिक कर सकते हैं। तो ये इक्वली लाइकली है, इसका मतलब है कि हम हर कोड को सेम प्रोबेबिलिटीज असाइन करेंगे। तो यहाँ पर हमें एन दिया गया है थर्टी सिक्स, तो हर कोड की प्रोबेबिलिटी होगी वन बाय एन, तो यहाँ पर इसकी प्रोबेबिलिटी आ जाएगी one by thirty six. Part C है find the probability of the event that the code contains the number three. तो अब हम पार्ट सी को सॉल्व करते हैं। तो अब हमने यहाँ पर इस कोड के लिए नंबर को फिक्स कर दिया है, यानी अगर उसमें नंबर थ्री आए तो हमने जो फर्स्ट उसका पार्ट है उसमें हमने सिर्फ एक ही नंबर को रखा है थ्री को। उसके बाद जो हम लेटर्स रख रहे हैं वो सेम उसका चांस होगा, यानी सेकंड के लिए भी थ्री और थर्ड के लिए भी थ्री। तो नंबर थ्री वाले कोड के लिए हमारे पास जो आउटकम्स बनती हैं वो बनती हैं नाइन। तो ये उस इवेंट के अंदर जो आउटकम्स हैं वो होंगी। अब अगर हमने इस प्रोबेबिलिटी प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट करनी है उस इवेंट की तो किस तरह से करेंगे? Number of elements in event जो कि कितने हैं, number of elements in event कितने हैं नाइन, और टोटल हमारे पास है थर्टी सिक्स।
तो ये हमारे पास प्रोबेबिलिटी आ जाएगी वन आउट ऑफ फोर। यानी यहाँ से हमने जो इवेंट रखा था कि नंबर थ्री हमारे पास आना चाहिए कोड में, तो उस केस में हमारे पास प्रोबेबिलिटी आती है वन आउट ऑफ फोर। तो इस तरह से हम इक्वली लाइकली आउटकम से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं। तो आज की वीडियो में हमने इक्वली लाइकली आउटकम से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया।